हेलो वीवर्स, अससलामु अलेकुम, वेलकम बैक टो में चैनल, एज आज की इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगी, ओलेन फैब्रिक से किस तरीके से कुर्ती बनाते हैं, तो यहाँ पर हमने ओलेन का फैब्रिक लिया हुआ है, और आज हम बनाने वाले हैं मीडियम साइज क कुर्ती बनाती हूँ, तो आज मैं मेडियम साइज की बना लेती हूँ, यहाँ पर मैंने सबसे पहले कुर्ती को डबल फोल्ड कर लिया है, और उसकी चोडाई ले लिए 22 इंच की, अब इसकी लंबाई हमने लेते हैं, आपको कितनी कुर्ती की लंबाई पहनना है, उसी रख लेंगे, अब इसको एक बर हम फिर से माप लेते हैं, इसकी जो मारकिंग है, वो है 11 इंच की चालवर फोल्ड में, अब जो हमारा एक्स्टर वाला फैब्रिक होगा, उसको सब कट करके हम हटा देते हैं, चलिए फटा-फट कट कर लेते हैं, तो उलेन फैब्रिक से क्योंकि बिगनर्स जो होते हैं, वो उनको बहुत कम चीज़े आती है, उस समझ में बहुत कम चीज़े आती है, तो इसलिए मैं सोचती हूँ, बहुत ही असान से तरीके से आप लोगों को बताओं, फिर उसके बाद में तो आप खुद ही दीरे-दीरे सीख जाओगे, तो य अब यहाँ पर आर्म होल, यानि की मुट्चे का निशान लेते हैं, 6.50 को पर उकुछ इस तरीके से मारकिंग कर लेते, क्यूंकि हमने जो चोड़ाई की मारकिंग किया, वो पहले ही कर लिया है, अब यह आप पर आर्म होल का शेफ तो गोल का शेफ हम नहीं यहाँ पर दे है और मुड़े का सेफ कंदे का शेफ देने के लिए में कुछ इस तरीके का हाफ सेंटी मीटर का मार्गी करना है और इस तरीके से निशान लगाना है जैसा है कि अभी तक हम कुर्टी में बनाते आ रहे हैं तो यहाँ पर बस साइज हमें लेनी है जैसा कि हमारे 11 इंच था हम आई अब आएंज साइज जो फिटिंग होगी वह फिंच कम करेंगी कमकरने के बाद में अब यहां पर ले लेते हैं चौक का हिसा कमर का हिसा झो हमारा होगा उसको ले लिया है 30 इंच की अब यहां पर हमने देके इस तरीके से निशान लगाना है है बस जो आम तोर पे मैं कुर्टिया कट करती हूँ वो कुर्टिया जो होती है वो गले की चोड़ाई जो है वो तीन इंच की में रखती हूँ बट यहाँ पर आज मैं उलेन फैबरिक से बना रही हूँ तो चार इंच की मैंने चोड़ाई रखी हुई है अब यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली है गले की चोड़ाई पर कट लगा लिया है हीप के साइज पर कट लगा लिया है अब हम यहाँ पर चलिए स्लीव कट कर लेते हैं सिंपल से स्लीव हमारा जो फैबरिक बचाता उसको इस तरीके से हमने ले लिया है चाल बर इसको भी फोल्ड कर लिया है, अभी हम यह आपर फुल स्लिट्स बनाने वाले हैं और जो चोडाई हम से लिए है वो नौ इंच की, एक बर फिर से आपको दिखा देते हैं, यह आप पर हम ने जो चोडाई है चाल बर फोल्ड में वो 9 इंच की लिए है आर्मोल के पास तो आपर हमने कुछ इस स्लीव का निजान लगा करके कट लिए है अब हम आगे की इसे के फिटिंग के इसे पर लगा लेते हैं तो फिटिंग कर जो हमारा हिस्सा होगा, वो 5 इंज का हमने रखा हुआ है, अब इस तरीके से हमें लाइन एक ड्रॉव कर लेनी ह लाइन ड्रो करने के बाद अब हम इसको भी कट करके हटा देंगे अब हमारी जो स्लीव्स है वो अब कट के रेडी हो जाएगी इसके बाद हमें क्या करना है वो मैं आपको सिलाई करके दिखाऊंगी इसके अंदर आप लाइनिंग भी लगा सकते हो अदर्वाइज आप ऐसे भी बना सकते हो कोई इश्यू नहीं है तो यहाँ पर हमारी स्लीव्स भी रेडी हो चिकी है कट करके अब चलिए मैं आपको बनाना सिखाते हूँ तो यहाँ पर हमने सबसे पहले लेना है गले की लंबाई तो चार इंच हमने चोड़ाई लीती अब हम गले की लंबाई लेते हैं जो गले की लंबाई है वो भी मैं चार इंच की ही रख रही हूँ अब इसको हम मार्क कर लेते हैं इस तरीके से कोई अलग से फैब्रिक में नहीं यूज़ कर रही हूं मैं डारेक्ट या भुकरम पर भी नहीं यूज़ कर रही हूं डारेक्ट में आपर उल्लिन फैब्रिक पर ही नेकी मार्किंग करनी है मार्किंग करने के बाद इसको कट करना है तो यहां पर देखिए हमने मार्किंग कर लिखे रिघे कर लिए हमें बोड नीक का六 देना है हलका सा तो इस तरीके से हमने शेक्त ड्रेक करके एस को डाल टॉV्ण के टारे जूह यह मैं आपको मीडियम सैज के शाह से बतारे श्क यहां जो भी मेरियम सैज को यह इतनी ही रखेंगे, अब यहाँ पर हमारा जो नेक है, वो कट करके रेडी हो चुका है, अब चलिए हम इसको नेक को बना करके रेडी कर लेते हैं, उसके लिए हमें एक अलग से फैबरिक लेना होगा, उसके बाद में हमारे जो कुर्ती है, उसको इस तरीके से रखेंगे, सा इजी सा इस्टिप होता है, बहुत ही असान से गले में फिनिसिंग के साथ में बन जाता है, तो यह बहुत ही असान है, आप लोग प्राई करना, तो अब जो एक्स्टा वाला फैबरिक है, उसको हम कट करके हटा देंगे, तो मैं यहाँ पर उलेन का फैबरिक यूज कर र इसमें कोई भी कट नहीं लगाना है, सिंपल जो हमने एक्स्टा वाले फैबरिक लिया है, उसको एक एक इंच की मार्जिन रखने के बाद में, हमें सारा जो एक्स्टा वाला फैबरिक है, उसको कट करके हटा देना है, यह देखे, हमने कुछ इस तरीके से मार्किंग कर ले नहीं है एक्स्ट्रा वाले फैब्रिक पर अब हम इसको कट करके हटा देंगे कि अब हमने इसको कट करके हटा दिया है अब इसी तरीके से हमें दूसरे वाले कुर्थी पर बैक वाली कुर्थी पर भी बना लेना है तो यहाँ पर हमने देखे इस दूसरे वाले पर भी लगा लिया है अब दोनों का शोल्डर जोइन करना है दोनों का शोल्डर का जो हिस्सा है वो हमें देखना है सिलाई एक्वल हो उसके बाद हमें शोल्डर को जोइन करना है अब इसी तरीके से दूसरा वाला भी शोल्डर हमें जॉइन कर लेना है बहुत एजी सा इस्टेप है अब इसके बाद में क्या करना है मैं शोल्डर जॉइन करने के बाद आपको बता देती हूँ तहाँ पर हमने शोल्डर जॉइन कर लिया है अब हमें इसकी फिटिंग लेनी तो यह जो उलेन का फैब्रिक है वो थोड़ा इसमें सूध निकल रहा है तो उमको बहुत ही अच्छे से बहुत ही आराम से इसको बनाना होगा जो सूध बगर निकल रहा है उसको कट करते हुए फोल्ड कर देना अब यहाँ पर हम नेक जो है उसको फोल्ड कर लेते हैं कुछ इस तरीके से एक ही सिलाई लगानी होगे और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है अब मैं फटा फटा आपको सिलाई लगा करके दिखा देते हूं एक जीच कहना चाहूंगी गाईस अगर आपको उमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देजेगा और जो भी हमारे चैनल पर आ रहे हों नए वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और जादा से जादा से शेयर करिएगा आपके एक लाइक और शेयर से मुझे बहुत ज़्यादा अप्रिशियेशन मिलता है फिर मैं आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए इंट्रेस्टेड होती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो मैं आपके लिए अलग-अलग तरीके से वीडियो बनाओ आई हो उमीद करती हूँ कि आप लोग मेरा ये सपोर्ट करोगे तो हमारी नेक डिजाइन बन चुकी है और यहां पर अब हम फिटिंग ले लेते हैं मीडियम साइज की जो बस साइज फिटिंग होगी वो 18 इंच होगी 18 इंच फिर उसके बाद जो पांच इंच पर हमारी बस साइज की फिटिंग होती है उसमें एक इंच कम करेंगे हाफ इधर से और आफ उधर से सेंटिमिटर फिर उसके बाद कमर के इसे पर हम 19 इंच यह थोड़ा सा यहां पर camera का मैंने ध्यानी दिया camera थोड़ा सा इधर उदर हो गया इसलिए clear video नहीं आई बट मैंने यह पूरी video बनाने के बाद इसको देखा तो मैंने सोचे आप लोगों को बताते हुए जाओं थोड़ा सा नहीं दिख रहा है यहां पर confusion होगी इसलिए मैं सक्कुब बताते भी जा रही हूं तो अपर हमने 18 इंच जाइसे लिया हुआ था उसी पर हमने सिलाई लगानी है इस तरीके से यह देखे हमने हमें slit बनानी है तो slit मैंने आपको कई बार बताई हुई है मैं यहाँ पर slit और bottom का हिसा बना करके आप लोगों को दिखाती हूँ कि किस तरीके से कुर्दी का slit आएगा simple सा slit होना चाहिए जैसा कि हम कुर्दियों में बनाती है क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया है कि कुर्दी में आपको बताने वाली हूँ ओलेन फैब्रिक से तो यहाँ पर देखिए हमने दोनों साइट के slit बना ली है साथ ही मैंने bottom का हिस्ता भी बना लिया है bottom का हिस्ता भी बस fold करना है अब यहाँ पर sleeves जो है simple से मैंने बनाई थी तो मैंने बनाते हुए आपको नहीं दिखाया है क्योंकि वीडियो बहुत ही लेंदी हो जाए और sleeves भी लगा लिया है I hope कि हमारी यह वीडियो पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देते हुआ कर दो